बच्चों, फिजिक्स यानी कि भौतिकी। भौतिकी में हम प्रकृति और प्राकृतिक घटनाओं का अध्ययन करते हैं और इन घटनाओं का अध्ययन करने के लिए हम पूरे ब्रह्मांड को या यूँ कहें कि हम अपनी प्रकृति को दो भागों में बांटते हैं। पहला द्रव और दूसरी ऊर्जा, जिसकी एक निश्चित आकृति हो, आयतन हो, या फिर जो अपना स्थान ग्रहण करता हो, या फिर जिसे हम अपनी सेंस ऑर्गन इंद्रियों के द्वारा महसूस कर सकते हो, वो कहलाता है द्रव यानी कि मैटर। जैसे कि आपके क्लासरूम में ये टेबल, चेयर, ये चौक, डस्टर, आपका टिफिन, आपका वाटर बॉटल, उसके अंदर का पानी, आपके आसपास की हवा, ये सारे द्रव कहलाते हैं यानी कि मैटर, क्योंकि इनकी आकृति है, आकार है, इनको आप महसूस कर सकते हैं, ये अपना स्थान घेरती हैं। दूसरा भाग होता है ऊर्जा, जो स्थान तो ग्रहण नहीं करती लेकिन ये कार्य करती है और कार्य करने की क्षमता को हम ऊर्जा कहते हैं। विभिन्न ऊर्जाओं से आप परिचित हैं, जैसे कि प्रकाश ऊर्जा, ध्वनि ऊर्जा, सौर्य ऊर्जा, वायु ऊर्जा, पवन ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा, नाभिकीय ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा। इस इकाई में बच्चों हम द्रव के यानी कि मैटर के जनरल प्रॉपर्टीज के बारे में चर्चा करेंगे। बच्चों, द्रव यानी कि मैटर इसका फंडामेंटल यूनिट है, यानी कि इसकी मूलभूत इकाई है परमाणु। परमाणुओं से मिलकर अणुओं का निर्माण होता है और इसी प्रकार किसी द्रव का निर्माण होता है। इन्हीं परमाणुओं की व्यवस्था के आधार पर ही हम द्रव्य को तीन भागों में बांटते हैं। ठोस में सभी परमाणु एक निश्चित दूरी पर स्थित होते हैं और ये परमाणु ठोस में बहुत ही पास-पास होते हैं। पास-पास होने के कारण इनके मूवमेंट के लिए जगह ही नहीं बचती, या यूँ कहें कि इनमें मूवमेंट बहुत ही कम होता है, नेग्लिजिबल होता है। इसलिए ठोस की एक निश्चित आकृति होती है, आकार होता है और आयतन होता है। जैसे कि हम आसपास अपने क्लासरूम में देख रहे हैं, ये लकड़ी का टेबल, चेयर, ये चौक, डस्टर, इनकी एक निश्चित आकृति है, आकार है, आयतन है। दूसरा रूप है द्रव यानी कि लिक्विड। इसमें परमाणु एक दूसरे से दूर-दूर होते हैं, आपस में मूवमेंट करने के लिए बहुत ही जगह होती है और इसीलिए ये परमाणु हमेशा गतिशील रहते हैं और इसके कारण ही द्रव की यानी लिक्विड की कोई निश्चित आकृति या आकार नहीं होता। बच्चों, यदि द्रव का उदाहरण हम देखें तो हम पानी, दूध, चाय इत्यादि ले सकते हैं। ये आपके बॉटल में भरा हुआ पानी है, ये अभी आपके बॉटल के आकार का है। क्यों? क्योंकि इसके परमाणु गतिशील होते हैं, हमेशा गति करते रहते हैं, इसलिए इसकी कोई निश्चित आकृति नहीं होती, लेकिन इसका एक निश्चित आयतन होता है। यदि आप निश्चित आयतन का पानी ले रहे हैं तो आपके वाटर बॉटल में अपनी निश्चित जगह ही बनाएगा, भले इसका आकार अभी बॉटल के जैसे हो गया। यदि आप ग्लास में लेते हैं तो ग्लास के जैसे हो जाता है, कटोरी में लेते हैं कटोरी के जैसे हो जाता है, पर उसका एक निश्चित आयतन होता है। द्रव्य का नेक्स्ट रूप है गैस। बच्चों, गैस के परमाणु एक दूसरे से बहुत दूर दूर होते हैं, या यूँ कहें कि इनके गति के लिए बहुत जगह होती है, और इसी कारण गैस का ना तो कोई निश्चित आकार या आकृति होती है और ना ही कोई आयतन। जैसे कि हम एक परफ्यूम की बोतल खोलते हैं तो उसके गैस के जो अणु होते हैं पूरे कमरे में फैल जाते हैं, इसलिए तो एक कमरे में यदि परफ्यूम की बोतल खोली जाती है तो कमरे में खड़ा हुआ दूसरा व्यक्ति, किसी और कॉर्नर में खड़ा हुआ व्यक्ति भी उस गैस को स्मेल कर लेता है। कमरा क्या, कमरे के बाहर भी यदि कोई व्यक्ति खड़ा हो तो भी वो उस गैस को स्मेल कर सकता है। इसका मतलब ये गैस किसी भी आयतन में फैल सकते हैं। तो गैस की ना तो कोई निश्चित आकृति आकार होता है और ना ही इसका कोई निश्चित आयतन होता है। ये जिस वस्तु के अंदर रख दिया जाए उसकी आकृति भी वैसी हो जाती है और उसका आयतन भी वैसे ही हो जाता है। साथ ही हम देखें तो गैस के परमाणु एक दूसरे से बहुत दूर दूर रहते हैं, इसलिए इनके परमाणुओं के बीच में कोई बल कार्य नहीं करता। या यूँ मान के देखें कि इनके बीच में यदि कोई बल कार्य भी कर रहा हो तो वो इतना नगण्य होता है कि परमाणु हमेशा एक दूसरे को छोड़कर कहीं पर भी गति कर सकते हैं। बच्चों, इस पाठ में हम ठोस के एक विशेष गुण के बारे में चर्चा करेंगे जिसे हम प्रत्यास्था के नाम से जानते हैं। तो इसके लिए हम ठोस के स्ट्रक्चर को अच्छी तरह से समझ लेते हैं। बच्चों, जैसे कि मैंने पहले भी चर्चा किया था कि ठोस में परमाणु एक दूसरे से बहुत ही पास-पास होते हैं, क्लोजली पैक्ड होते हैं, उनके मूवमेंट के लिए जगह नहीं होती। यदि हम किसी ठोस के स्ट्रक्चर को देखें तो उसमें परमाणु एक निश्चित स्थिति पर होते हैं और एक परमाणु के सापेक्ष दूसरा परमाणु एक निश्चित दूरी पर होता है, या यूँ कहें कि उनके बीच की औसत दूरी हमेशा स्थिर रहती है, ये समय के साथ-साथ नहीं बदलती। इसलिए ही ठोस की आकृति और आकार में परिवर्तन नहीं होता और साथ ही ठोस का एक निश्चित आयतन होता है। और परमाणु की इसी स्थिति को हम स्थायी संतुलन कहते हैं, यानी कि स्टेबल इक्विलिब्रियम, क्योंकि सारे परमाणु अपनी जगह पर स्थिर हैं। मान लीजिए ये किसी ठोस में परमाणु का अरेंजमेंट है।
यहाँ पर परमाणु अपनी जगह पर स्थिर है, ये स्थायी संतुलन की स्थिति में है, इनके बीच की दूरी हमेशा स्थिर ही रहेगी। इसमें से एक परमाणु को यदि विस्थापित किया जाए, अपनी जगह से हटाया जाए, उस स्थिति में इस ठोस के अंदर एक रीस्टोरिंग फोर्स काम करता है, जिसे हम प्रत्यानयन बल कहते हैं। और यह रीस्टोरिंग फोर्स इस, अ, अपनी जगह से हटे परमाणु को अपनी जगह पर वापस लाने का प्रयास करता है और इसीलिए ये ठोस अपनी आकृति और आयतन में परिवर्तन नहीं करता। लेकिन ये प्रत्यानयन बल एक निश्चित सीमा तक ही काम करता है। हम जो बाहर से बल लगा रहे हैं उसका मान यदि बहुत अधिक हो तो उस समय ये प्रत्यानयन बल इस बाह्य बल के विपरीत कार्य नहीं कर पाता। एक्चुअली प्रत्यानयन बल यानी रीस्टोरिंग फोर्स बाह्य बल जो कि परमाणु को विस्थापित करने में, अपनी जगह से हटाने के लिए लगाया जा रहा है, उसका विरोध करता है। लेकिन इस बाह्य बल का मान बहुत ही अधिक हो, उस कंडीशन में ये प्रत्यानयन बल इसका विरोध नहीं कर पाता और उस कंडीशन में ये ठोस टूट जाता है। जैसे कि बच्चों, आप अपने क्लासरूम में रखे चौक को ही देखें, उस चौक को यदि हम बल लगाते हैं तो वो टूट जाता है, मतलब उसके परमाणु अब अपनी जगह से हट चुके होते हैं, दो भाग में बट गया, बट जाता है। तो इस प्रकार हम देखें कि किसी भी ठोस में अगर बहुत ज़्यादा बल लगा दिया जाता है बाहर से, तो उसके अंदर का प्रत्यानयन बल उस बाहरी बल का विरोध नहीं कर पाता और उस कंडीशन में ये ठोस टूट जाता है। तो बच्चों, ये जो बाहर से बल लगाया जा रहा है, जो किसी वस्तु के लंबाई, आयतन या आकृति में परिवर्तन कर दे, इस फोर्स को हम कहते हैं विरूपक बल, क्योंकि उसने ठोस के रूप को चेंज कर दिया, इसलिए उसके आधार पर इसका नाम रखा गया है विरूपक बल। और इंग्लिश में इसे हम कहते हैं डीफॉर्मिंग फोर्स, क्योंकि किसी भी ठोस के फॉर्म को चेंज कर सकता है। तो इस प्रकार बच्चों, यदि हम विरूपक बल की परिभाषा देखें तो विरूपक बल वह बाह्य बल है जो किसी भी वस्तु में उसकी लंबाई, आयतन या आकृति में परिवर्तन कर सकता है। और बच्चों, जैसा कि हमने पहले भी डिस्कस किया कि जो वस्तु के अंदर प्रत्यानयन बल उत्पन्न हो रहा है इस विरूपक बल के विरुद्ध, वह एक निश्चित सीमा तक ही इस विरूपक बल का विरोध कर पाता है। और यदि, अ, विरूपक बल का मान बहुत अधिक हो जाए तो प्रत्यानयन बल उसका विरोध नहीं कर पाता। और इसी आधार पर ही हम ठोस को तीन भागों में बांटते हैं। पहला प्रत्यास्थ वस्तु, जिसे हम इलास्टिक ऑब्जेक्ट कहते हैं। दूसरा सुघट्य वस्तुएं, जिसे हम प्लास्टिक ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। और तीसरा है भंगुर वस्तुएं, जिसे हम ब्रिटल ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं प्रत्यास्थ वस्तुओं के बारे में। बच्चों, आपने रबर को देखा है?
जब रबर पर हम विरूपक बल लगाते हैं, यानी कि रबर को हम खींच रहे हैं, तो रबर की लंबाई में परिवर्तन हो जाता है, रबर लंबी हो जाती है। लेकिन जैसे ही इस विरूपक बल को हटा दिया जाए, मतलब हम खींचना छोड़ देते हैं, तो रबर वापस अपनी स्थिति पे आ जाता है। क्यों वापस आ जाता है? क्योंकि इसके रबर के अंदर जो परमाणु थे उनमें प्रत्यानयन बल कार्य किया और इसी कारण ही ये परमाणु जो थे वो अपनी स्थिति में वापस आ गए, यानी कि अपनी आकृति, आकार और आयतन को वापस गेन कर लिए। तो ऐसी वस्तुओं को हम कहते हैं प्रत्यास्थ वस्तुएं, जो विरूपक बल लगाने पर तो अपनी लंबाई, आयतन या आकृति में परिवर्तन कर लेते हैं, लेकिन विरूपक बल हटाने के बाद ये वापस अपनी लंबाई, आयतन या आकृति को ग्रहण कर ले या प्राप्त कर ले। तो ये वस्तुएं कहलाती हैं प्रत्यास्थ वस्तुएं, जिसे हम इंग्लिश में इलास्टिक ऑब्जेक्ट कहते हैं। बच्चों, इलास्टिक ऑब्जेक्ट नाम सुनते ही हमारे दिमाग में रबर वाला एग्जाम्पल आया, क्योंकि रबर को हमने खींचकर देखा था और उसके बाद उसको छोड़ा था तो वापस वो अपनी आकृति को ग्रहण किया, और ये हमेशा हम देखते आए हैं। लेकिन जब हम प्रत्यास्थ वस्तुओं का उदाहरण लें तो धातु प्रत्यास्थ वस्तुओं की श्रेणी में आते हैं। धातु जैसे कि लोहा, सोना, चांदी, ये इस्पात और ये क्वार्ट्ज, ये सारे प्रत्यास्थ वस्तु हैं, इलास्टिक ऑब्जेक्ट हैं। लेकिन जब मैं इलास्टिक ऑब्जेक्ट्स के नाम आपको सोचने बोलूं तो शायद ये उदाहरण आपके दिमाग में नहीं आए होंगे। और आपको पता है कि क्वार्ट्ज सबसे अधिक प्रत्यास्थ वस्तु है, इसकी प्रत्यास्था सबसे अधिक होती है। अब बच्चों, ये वस्तुओं का गुण जिसके कारण वो वापस अपने लंबाई, आयतन या आकृति को ग्रहण कर रहे हैं, इस गुण को हम प्रत्यास्था यानी कि ELASTICITY कहते हैं। इस आधार पर यदि हम ELASTICITY यानी प्रत्यास्था को परिभाषित करें तो प्रत्यास्था ठोस का वह आंतरिक गुण है, मतलब ये ठोस के अंदर ही रहता है। तो प्रत्यास्था ठोस का वह आंतरिक गुण है जिसके कारण वो विरूपक बल के हटने पर अपने लंबाई, आयतन या आकृति को वापस ग्रहण कर लेता है, उसे हम प्रत्यास्था कहते हैं यानी कि ELASTICITY। अब बच्चों, हम सुघट्य वस्तु की बात करते हैं यानी कि प्लास्टिक ऑब्जेक्ट्स। यदि मैं आपसे पूछूं कि प्लास्टिक ऑब्जेक्ट्स के उदाहरण बताइए तो आपके दिमाग में कौन-कौन से उदाहरण आए होंगे?
जब हम प्लास्टिक वस्तुओं की बात करते हैं तो हम जनरली हमारे आसपास प्लास्टिक की चीज़ों को ध्यान रखते हैं, जैसे कि प्लास्टिक की बाल्टी, प्लास्टिक का मग्गा या फिर आपके पास प्लास्टिक का कंपास होगा। इन चीज़ों को हम प्लास्टिक कहते हैं। पर ये प्लास्टिक चीज़ें जो हम बोल रहे हैं एक्चुअली वो उस वस्तु का गुण है, उसके आधार पर ही हम उन वस्तुओं को प्लास्टिक ऑब्जेक्ट्स कह रहे हैं। एक्चुअली प्लास्टिक्स क्या होते हैं या सुघट्य वस्तुएं क्या होती हैं? जब हम विरूपक बल लगाते हैं और विरूपक बल लगाने से किसी वस्तु की लंबाई, आयतन या आकृति में परिवर्तन हो रहा है और विरूपक बल हटाने के बावजूद भी ये परिवर्तन उन वस्तुओं में स्थायी हो जाए, परमानेंट चेंजेस आ जाए उन वस्तुओं में, तो उन वस्तुओं को हम सुघट्य वस्तु यानी कि प्लास्टिक वस्तुएं कहते हैं। जैसे कि आपका कंपास ही आप ले लीजिए, इसको ज़्यादा बल लगाया जाए और 20 से दबा दिया जाए तो ये टूट जाएगा। प्लास्टिक की स्केल आपके पास होगी, उसको दबा दिया जाए तो वो टूट जाएगी, मतलब हमेशा के लिए उसमें चेंज आ गया। जो लंबी 30 सेंटीमीटर की आपकी स्केल थी वो दो भागों में टूट गई और छोटी हो गई, तो ये परिवर्तन हमेशा के लिए हो गया। तो इस प्रकार उनको उनके गुण के आधार पर प्लास्टिक ऑब्जेक्ट्स कहते हैं। हम मटेरियल्स को प्लास्टिक कह देते हैं, एक्चुअली वो जो गुण उस मटेरियल में है उसके आधार पर ही उनको हम प्लास्टिक नाम दिए हैं, वो सुघट्य वस्तुएं कहलाती हैं। तो इस प्रकार यदि हम इन वस्तुओं के गुण की बात करें तो सुघट्यता किसी वस्तु का वह गुण होता है जिसके कारण वो बाहर से लगने वाले बल यानी कि विरूपक बल का विरोध नहीं कर पाता और विरूपक बल के कारण उसके लंबाई, आयतन या आकृति में होने वाला परिवर्तन उसमें स्थायी हो जाता है। तो यह गुण कहलाता है सुघट्यता यानी कि प्लास्टिसिटी। अब बच्चों प्लास्टिक वस्तु के उदाहरण सोचिए। तो जो गीला साबुन होता है वो भी प्लास्टिक है, क्योंकि गीले साबुन को यदि पकड़कर आप दबा दें उसका शेप हमेशा के लिए चेंज हो जाएगा, आप उसको पहले जैसा कभी भी नहीं कर सकते। वैसे ही गीली मिट्टी, उसको भी आप पकड़कर दबा दें या उसको कोई नया शेप दे दें तो उसके बाद उसके शेप को वापस प्राप्त नहीं किया जा सकेगा। मोमबत्ती, ये भी प्लास्टिक वस्तु है। और प्लास्टिसिन, मतलब प्लास्टिसिन की बनी जितनी वस्तु हैं ये सारी प्लास्टिक वस्तुओं के उदाहरण में आती हैं।
प्रत्यास्थ और सुघट्य वस्तुओं में अंतर। प्रत्यास्थ वस्तुएं, सुघट्य वस्तुएं। प्रत्यास्थ वस्तुओं पर विरूपक बल लगाने पर उसकी लंबाई, आयतन या आकृति में कुछ परिवर्तन हो जाता है तथा बल को हटा लेने पर वस्तुएं अपनी पूर्वावस्था में लौट आती हैं। सुघट्य वस्तुओं पर विरूपक बल लगाने पर उसकी लंबाई, आयतन या आकृति में परिवर्तन हो जाता है तथा बल को हटा लेने पर वस्तुएं अपनी पूर्वावस्था में नहीं लौट पाती।
प्रत्यास्थ वस्तुओं में विरूपक बल के कारण होने वाला परिवर्तन अस्थायी परिवर्तन होता है। सुघट्य वस्तुओं में विरूपक बल के कारण होने वाला परिवर्तन स्थायी परिवर्तन होता है। तांबा, लोहा, इस्पात, चांदी, सोना, क्वार्ट्ज आदि प्रत्यास्थ वस्तु हैं। साबुन, गीली मिट्टी, मोम, प्लास्टिसिन आदि सुघट्य वस्तुएं हैं।
अब अगली वैरायटी है भंगुर वस्तुएं, यानी कि ब्रिटल ऑब्जेक्ट्स। भंगुर वस्तुएं वे वस्तुएं होती हैं जिनमें बाह्य बल लगाया जाए, यानी कि विरूपक बल लगाया जाए तो ये चूर चूर हो जाती हैं। बच्चों, चूर चूर होना शब्द सुन के ही आपके दिमाग में क्या आता है? टूटना और चूर चूर होना, दोनों शब्द में डिफरेंस लगता है हमको। टूटना मतलब दो भागों में टूट जाना, लेकिन जब चूर चूर होना बोलते हैं मतलब छोटे छोटे टुकड़ों में होना। तो बच्चों बताइए ऐसी कौन कौन सी वस्तुएं हैं जो चूर चूर हो जाती है? पहला तो कांच, चीनी मिट्टी, सूखी मिट्टी। इसको भी यदि आप गिराते हैं, आपके पास सूखी मिट्टी का कोई पॉट है, गमला है, यदि आप इसको गिराते हैं यानी कि बाहर से विरूपक बल लगा रहे हैं, उस कंडीशन में क्या होगा कि ये टुकड़ों में बट जाता है। तो इस प्रकार की वस्तुओं को हम कहते हैं भंगुर वस्तुएं, यानी कि ब्रिटल ऑब्जेक्ट्स। बच्चों आप देखे होंगे कि यदि कांच का कोई सामान ट्रांसपोर्ट किया जाता है तो उसके खड्डे में भी लिखा जाता है brittle objects, handle it with care. तो ब्रिटल इसलिए लिखा जाता है कि इसके अंदर ऐसी वस्तुएं हैं जिस पर धक्का लगने पर ये टुकड़े एक टुकड़े में नहीं बटेगी, बल्कि ये चूर-चूर हो सकती हैं, कई टुकड़ों में बट सकती हैं। और भंगुर वस्तुओं के इसी गुण को हम भंगुरता के नाम से जानते हैं। मतलब भंगुर वस्तुओं का वह गुण जिसके कारण विरूपक बल लगने पर ये वस्तुएं चूर-चूर हो जाती हैं, यानी कि कई टुकड़ों में बट जाती हैं, यह गुण कहलाता है भंगुरता। बच्चों अभी जिस प्रकार हम चर्चा कर रहे थे कि विरूपक बल लगाने से वस्तु के अंदर प्रत्यानयन बल कार्य करता है, तो ये प्रत्यानयन बल कहाँ से आता है, ये प्रत्यानयन बल किस प्रकार कार्य करता है, इसको समझने के लिए हम ठोस का आणविक मॉडल देखते हैं, यानी कि ठोसों के लिए हम मॉलिक्यूलर मॉडल को स्टडी करते हैं। बच्चों हमने देखा कि ठोस में जो परमाणु होते हैं वो निश्चित जगह पर होते हैं, दोनों परमाणुओं के बीच की दूरी स्थिर रहती है। मान लीजिए हमने परमाणुओं का अरेंजमेंट लिया है जिसमें कि इस प्रकार परमाणु व्यवस्थित है। इस ठोस में हम देखें तो दो परमाणुओं के बीच की दूरी स्थिर होगी, यानी कि ये परमाणु स्थायी संतुलन की अवस्था में होंगे और इनके बीच की दूरी को हम साम्य दूरी कहते हैं, क्योंकि ये अभी इक्विलिब्रियम में है।
अब ये परमाणु एक दूसरे से बंधे हुए हैं, यानी कि एक दूसरे से किसी बल का अनुभव कर रहे हैं। इन परमाणुओं के बीच में कौन सा बल कार्य करता है? बच्चों, हम जानते हैं कि प्रत्येक परमाणु के अंदर आवेशित कण होते हैं। आप इन कणों को जानते हैं, प्रोटॉन यानी कि धनावेशित कण, इलेक्ट्रॉन यानी कि ऋण आवेशित कण, और इनमें एक अनावेशित कण भी होता है जिसे हम न्यूट्रॉन के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे आवेशित कण प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका है इन परमाणुओं को आपस में बांध के रखने के लिए कि एक स्थायी परमाणु में कोई भी आवेश नहीं होता। और इस प्रकार जब परमाणु इस ठोस के अंदर आपस में जुड़े हुए होते हैं इस विद्युत बल के कारण, तो स्थायी अवस्था में, साम्य अवस्था में, यानी दो परमाणुओं के बीच की जब दूरी स्थायी होती है, साम्य होती है, उस कंडीशन में विद्युत बल का नेट मान या परिमाण शून्य हो जाता है और इसीलिए ये अपनी जगह पर स्थायी रूप से बने रहते हैं। इस स्थिति में जो धन आवेश और ऋण आवेश का वितरण होता है वो कुछ इस प्रकार होता है कि नेट विद्युत बल का मान शून्य हो जाए। अब हम मान के चलते हैं कि इस स्थिति में कोई बल कार्य नहीं कर रहा है, तो आणविक मॉडल में दोनों परमाणुओं के बीच में ये माना गया कि ये दोनों परमाणु किसी स्प्रिंग से जुड़े हुए हैं और इस प्रकार हम किसी ठोस का स्ट्रक्चर देखें, उसके अंदर परमाणु इस प्रकार एक काल्पनिक स्प्रिंग के जरिए जुड़े हुए हैं। ये हम कल्पना मात्र कर रहे हैं क्योंकि हम स्प्रिंग की प्रॉपर्टी जानते हैं। जब स्प्रिंग को आप खींचते हैं तो वो सिकुड़ जाता है, वापस आने का प्रयास करता है। जब हम दबाते हैं तो वो फैल जाता है, यानी दोनों स्थिति में वो अपने स्थिति में परिवर्तन का विरोध करता है। स्प्रिंग जिस आकार का था वो उसी आकार में आने का प्रयास करता है, इसलिए जब खींचो तो सिकुड़ जाता है और जब दबाओ तो वो फैल जाता है। और इसीलिए इसको समझने के लिए हमने यहाँ पर स्प्रिंग वाले मॉडल की कल्पना की है। वैसे बच्चों, दो परमाणुओं के बीच में स्प्रिंग नहीं होता, केवल हम यहाँ पर ठोस के इस प्रत्यास्था के गुण को समझने के लिए ऐसा मान के चल रहे हैं कि दो परमाणु ऐसे स्प्रिंग से बंधे हुए हैं, पर वास्तव में मैंने बताया कि ये परमाणु विद्युत बल के जरिए एक दूसरे से बंधे हुए होते हैं। अब मान लीजिए इन दो परमाणुओं को दबाया जाए, यानी कि इनके बीच की दूरी कम की जाए, उन, उस समय इस परमाणु में जो धन आवेश और ऋण आवेश का वितरण इस प्रकार हो जाता है कि यहाँ पर इन दोनों परमाणुओं के बीच में प्रतिकर्षण बल कार्य करने लगता है और जब प्रतिकर्षण बल कार्य करेगा तो ये दोनों परमाणुओं को एक दूसरे से दूर करेगा, यानी कि हमने परमाणुओं को दबाया था और ये परमाणु एक दूसरे से दूर होने का प्रयास कर रहे हैं। तो जैसे ही विरूपक बल का मान हटेगा तो ये परमाणु वापस अपनी जगह पे जाकर फिर से सेट हो जाएंगे, जैसा कि स्प्रिंग में होता है। हम स्प्रिंग को दबाते हैं तो वापस वो उसी आकार को फैल कर ग्रहण कर लेता है।
अब मान लीजिए इन दोनों परमाणु को एक दूसरे से दूर ले जाया जाए, साम्य दूरी से इनकी दूरी अधिक कर दी जाए, उस कंडीशन में इसमें धन आवेश और ऋण आवेश का वितरण कुछ इस प्रकार हो जाता है कि इन दोनों परमाणुओं के बीच में आकर्षण बल कार्य करता है और आकर्षण बल कार्य करता है तो ये दोनों परमाणु एक दूसरे की ओर आने का प्रयास करेंगे। तो जैसे ही विरूपक बल हटेगा, ये दोनों परमाणु वापस एक दूसरे के पास आने का प्रयास करेंगे और अपनी साम्य दूरी पर आकर फिर से सेट हो जाएंगे। वैसे स्प्रिंग में ही होता है, जैसे हम स्प्रिंग को खींचते हैं तो वापस वो अपने आकार को सिकुड़ कर ग्रहण कर लेता है, इसलिए हमने यहाँ पर स्प्रिंग मॉडल का सहारा लिया था। पर बच्चों, मैंने बताया कि यहाँ स्प्रिंग के जरिए काम नहीं हो रहा है, बल्कि यहाँ पर कार्य विद्युत बल के कारण हो रहा है और ये बल कभी आकर्षण हो रहा है, कभी प्रतिकर्षण हो रहा है। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पर जो परमाणु के अंदर आवेशों का वितरण है वो कुछ इस प्रकार हो जाता है कि जब हम दूर करते हैं दो परमाणुओं को तो आकर्षण बल एक्टिव हो जाता है और दो परमाणु को जब पास करते हैं तो वहाँ पे प्रतिकर्षण बल कार्य करने लगता है और इस प्रकार ये ठोस अपने आकार को, आकृति को वापस ग्रहण करता है। पर बच्चों, ऐसी भी स्थिति आती है कि जब हम विरूपक बल का मान बहुत अधिक कर दें, यानी कि दो परमाणु को बहुत दूर दूर ले जाएं, जैसे कि यदि हम स्प्रिंग के लिए करते हैं, स्प्रिंग को यदि बहुत खींच दें तो स्प्रिंग भी इससे टूट जाता है, जैसे रबर टूट जाती है स्प्रिंग भी टूट जाता है। तो यहाँ पर जब दो परमाणुओं को बहुत दूर कर दें, विरूपक बल का मान बहुत अधिक हो, उस कंडीशन में इन दोनों परमाणुओं के बीच में लगने वाला आकर्षण बल नगण्य हो जाता है और जब आकर्षण बल नगण्य हो जाएगा तो ये दो परमाणु एक दूसरे के पास कभी भी आकर्षित नहीं होंगे और इसलिए ये दो परमाणु वापस अपनी जगह पे नहीं आ पाएंगे और यूं कहें कि ये ठोस टूट जाएगा या हमेशा के लिए इसके अंदर का चेंज स्थायी हो जाएगा, परमानेंट हो जाएगा। बच्चों, हम पूरे डिस्कशन में बार-बार हम कह रहे हैं कि विरूपक बल का मान एक सीमा से अधिक हो जाएगा, मतलब यहाँ पर ये जो वापस अपनी आकृति, आकार, आयतन को ग्रहण करने वाला गुण होता है किसी भी ठोस का, वो निश्चित सीमा तक ही काम करता है और उस सीमा को हम प्रत्यास्था की सीमा कहते हैं, यानी कि लिमिट ऑफ ELASTICITY. तो परिभाषा यदि हम दें लिमिट ऑफ ELASTICITY की, प्रत्यास्था की सीमा की, तो प्रत्यास्था की सीमा किसी भी ठोस की अपने आकार, आकृति, आयतन को ग्रहण करने की आखिरी सीमा होती है। उसके बाद उसके अंदर प्रत्यास्था का गुण समाप्त हो जाता है और यह प्रत्यास्था की सीमा अलग-अलग वस्तुओं के लिए अलग-अलग होती है।
अब बच्चों, हम ये जो विरूपक बल द्वारा किसी भी पदार्थ की लंबाई, आयतन या आकृति में जो परिवर्तन हो रहा है, उस परिवर्तन के बारे में चर्चा करते हैं। बच्चों, मैं तीन शब्द लगातार बोल रही हूँ, लंबाई, आयतन और आकृति। इन तीनों शब्दों को बार-बार रिपीट करने का एक विशेष महत्व है, क्योंकि जब हम किसी भी वस्तु में यानी कि स्पेशली यहाँ पर ठोस में परिवर्तन का अध्ययन करेंगे तो ये तीन आधार पर ही करते हैं, लंबाई, आयतन और आकृति। और इसी के आधार पर इनमें जो परिवर्तन हो रहे हैं या इनमें जो चेंज आ रहे हैं उसको हम अलग-अलग भागों में वर्गीकृत करते हैं। सबसे पहले बच्चों, ये जो परिवर्तन हो रहा है, चेंज हो रहा है, इसे हम एक स्पेशल नाम से पुकारते हैं। इसे हम स्ट्रेन कहते हैं और हिंदी में विकृति। और यदि इस विकृति को परिभाषित करना चाहें तो परिभाषा के अनुसार विरूपक बल लगाने पर किसी भी ठोस में उसकी एकांक विमा में परिवर्तन को ही विकृति कहा जाता है। और दूसरे शब्दों में हम कहें, किसी भी वस्तु की विमा में भिन्नात्मक परिवर्तन को हम विकृति के नाम से जानते हैं। भिन्नात्मक परिवर्तन क्या होता है? भिन्नात्मक परिवर्तन का मतलब है उसकी विमा के परिवर्तन को प्रारंभिक विमा से कंपेयर करना। बच्चों, इसको हम एक एक करके डिस्कस करते जाएंगे ना तो ये हमको अच्छे से क्लियर होते जाएगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ये विकृति यानी कि स्ट्रेन कितने प्रकार का होता है। तो स्ट्रेन तीन प्रकार के होते हैं। सबसे पहला अनुदैर्ध्य विकृति यानी कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। दूसरा है आयतन विकृति यानी कि वॉल्यूम स्ट्रेन, और तीसरा है अपरूपण विकृति यानी कि शियरिंग स्ट्रेन। तो अभी मैं जो चर्चा करते समय जो तीन शब्द बार-बार कह रही थी, लंबाई, आयतन और आकृति, इसी के आधार पर इन तीनों विकृतियों के बारे में हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हमने लिया था अनुदैर्ध्य विकृति यानी कि लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन। अब इसको समझने के लिए मान लीजिए मैं एक वस्तु लेती हूँ जो इस तार की आकृति का है। मान लेते हैं हम किसी धातु की बनी हुई तार में विकृति के बारे में चर्चा करना चाहते हैं। तो इस धातु को हमने तार के रूप में लिया है, चाहे ये तार लोहे की हो, तांबे की हो, सोना चांदी किसी की भी हम लोग ले सकते हैं, कोई भी धातु की तार यहाँ पर हमने ली है। अब इस तार में यदि हम भार लटकाते हैं तो भार के कारण, भार क्या है, बल है, जिसके कारण ये तार पृथ्वी के केंद्र की तरफ आकर्षित होगी। तो यह विरूपक बल का कार्य करेगी जो तार की लंबाई में परिवर्तन करेगी। कब तक? जब तक विरूपक बल इस पर आरोपित है यानी कि लगाया जा रहा है। मान लीजिए इस तार की लंबाई L है, हम यदि भार लटकाते हैं तो इसकी लंबाई में थोड़ा सा परिवर्तन होगा। बच्चों, जिस प्रकार हम रबर में देखते हैं कि रबर को हम खींचते हैं या यही चीज़ तार के जगह हम कोई रबर ले लेते हैं तो उसमें यदि भार लटकाते तो ये तार मतलब जो रबर का रहता वो बहुत लंबा हो जाता, यानी इसमें जो परिवर्तन है वो हमको स्पष्ट दिखाई देता। लेकिन यदि तार में हम भार लटकाते हैं तो हमें वो परिवर्तन स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता, पर यकीनन उसमें परिवर्तन होता है। यदि आप उसको मेज़र करोगे तो वो परिवर्तन आप ज्ञात कर सकते हैं, लेकिन यदि हम खुली आंखों से देखते हैं तो हमको उसमें परिवर्तन जो हो रहा है वो दिखाई नहीं देता। मान लीजिए हमने इतना भार लटका दिया है कि इसमें होने वाला परिवर्तन डेल्टा एल है। अब ये जो अनुदैर्ध्य विकृति है, किसी तार की लंबाई का भिन्नात्मक परिवर्तन होता है। तो यहाँ पर हम देखें अनुदैर्ध्य विकृति हो जाएगी इस तार की लंबाई में परिवर्तन अपॉन इस तार की प्रारंभिक लंबाई। भिन्नात्मक परिवर्तन का मतलब ये होता है कि हम परिवर्तन को उसकी प्रारंभिक स्थिति के साथ या प्रारंभिक विमा के साथ कंपेयर कर रहे हैं। तो इस प्रकार अनुदैर्ध्य विकृति लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन बराबर हो जाएगा स्मॉल एल अपॉन एल। और बच्चों, ये लंबाई में जो परिवर्तन है दो प्रकार से हो सकता है, या तो लंबाई बढ़ सकती है या तो लंबाई घट सकती है। यदि हम इस तार को दबा रहे हो तो लंबाई घटेगी, तार को यदि हम खींच रहे हो तो इसकी लंबाई बढ़ेगी। तो इसके आधार पर जो अनुदैर्ध्य विकृति है इसको भी हम दो भाग में बांटते हैं। जब लंबाई में वृद्धि हो तो हम टेंसाइल स्ट्रेन यानी कि तनन विकृति के नाम से जानते हैं, और जब लंबाई में कमी आ जाए, लंबाई घट जाए, तो उस समय हम कंप्रेसिव स्ट्रेन कहते हैं यानी कि संपीड़न विकृति। तो इस प्रकार बच्चों अनुदैर्ध्य विकृति की बात यदि हम करेंगे तो किसी वस्तु के लंबाई में परिवर्तन की चर्चा करेंगे। अब बच्चों अगला है वॉल्यूम स्ट्रेन यानी कि आयतन विकृति। बच्चों मान लीजिए मेरे हाथ में एक वस्तु है, ये गोलाकार की है। यदि मैं इसे सब तरफ से बराबर बल लगाऊं, उस कंडीशन में क्या होगा, ये बॉल सिकुड़कर छोटी हो जाएगी। मान लीजिए बच्चों हम एक और वस्तु लेते हैं जो इस आकार में है, इसमें आप देख रहे हैं टोटल छह पृष्ठ हैं। अब इन सभी पृष्ठों के लंबवत बराबर बल लगाया जाए तो यह वस्तु सिकुड़ कर छोटी हो जाएगी। आप देख रहे हैं बच्चों, इन दोनों ही स्थिति में वस्तु की आकृति में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। जो गोलाकार थी वो गोलाकार ही रही, जो घनाकार थी वो घनाकार ही रही। बस आप देखेंगे कि ये सिकुड़ गई, यानी कि गोल की त्रिज्या कम हो गई तो यूँ कह सकते हैं उसका आयतन कम हो गया। और यहाँ पर घनाकार वस्तु देखें तो इसकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई के मान में परिवर्तन होगा, ये मान कम हो गया, तो हम कह सकते हैं इसका आयतन कम हो गया। तो इस प्रकार जब किसी वस्तु में सभी दिशाओं में बराबर लंबवत दिशा में बल लगाया जाए तो उस कंडीशन में वस्तु की आकृति में परिवर्तन नहीं होता, बल्कि वस्तु के आयतन में परिवर्तन हो जाता है। यदि मैं खींचूं तो आयतन बढ़ जाएगा, दबाऊं तो आयतन कम हो जाएगा। तो इस प्रकार से उत्पन्न विकृति को हम कहते हैं आयतन विकृति। तो इस प्रकार बच्चों आयतन विकृति का हम सूत्र लिख सकते हैं, आयतन में परिवर्तन अपॉन प्रारंभिक आयतन। आयतन में परिवर्तन को स्मॉल we से दर्शा रहे हैं। किसी बुक में बच्चों डेल्टा we भी लिखा रहता है, क्योंकि परिवर्तन को हम लोग जनरली डेल्टा से दर्शाते हैं। तो फिलहाल हमने यहाँ पे परिवर्तन को स्मॉल लेटर से दर्शाने की कोशिश की है। जैसे पहले वाले केस में भी मैंने लंबाई में परिवर्तन को स्मॉल एल लिया था, हो सकता है किसी बुक में वो डेल्टा एल भी लिखा हो। तो बस आपको याद रखना है बच्चों कि आप जो नोटेशन लिख रहे हैं उसका मीनिंग क्या है। यहाँ पर हमने we upon we लिखा है और यह आयतन विकृति को रिप्रेजेंट करता है। अब बच्चों हम अगले प्रकार की विकृति को समझने के लिए इस प्रकार की वस्तु को लेते हैं जो घन या घनाभ हो। अब बच्चों घन या घनाभ में टोटल छह सरफेस होते हैं, छह पृष्ठ होते हैं। अब हमने इसमें से एक पृष्ठ को मान लीजिए किसी टेबल के ऊपर रख दिया है या ज़मीन के ऊपर रख दिया है। अब इसके समांतर जो अपोजिट साइड में पृष्ठ है उस पर हम बल लगाएंगे। बच्चों हमने जब अनुदैर्ध्य विकृति देखी तो हमने लंबाई के अनुदिश ही बल लगाया था, इसलिए उसकी लंबाई में परिवर्तन हुआ। लेकिन जब हमने आयतन विकृति देखी तो सभी पृष्ठ के लंबवत बराबर बल लगाया था और इसीलिए उसके आयतन में परिवर्तन हुआ। पर अब यहाँ पर इसके अपोजिट जो समांतर पृष्ठ है उस पर हम बल लगाएंगे और ये विरूपक बल स्पर्श रेखीय रूप में होगा, मतलब टेंजेंशियल होगा, इस पृष्ठ को सिर्फ स्पर्श करता हुआ होगा। इस कंडीशन में देखते हैं इसमें किस प्रकार चेंज होता है। इसको यदि ज़रा सा हम इस प्रकार खिसकाते हैं तो इसका स्ट्रक्चर को इस प्रकार हो जाएगा। अब यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये जो घनाभ था उसकी आकृति में परिवर्तन हो गया है। इस घनाभ की लंबाई वही है, चौड़ाई वही है, इसकी ऊंचाई वही है, लेकिन इसकी आकृति में परिवर्तन हो गया। तो इस प्रकार जब हम टेंजेंशियल फोर्स लगाते हैं, स्पर्श रेखीय बल लगाते हैं इस टाइप से वस्तु में, तो उसके आयतन में परिवर्तन नहीं होता, केवल उसकी आकृति में परिवर्तन हो जाता है। तो इसमें जो उत्पन्न विकृति है उसे हम अपरूपण विकृति यानी कि शेयरिंग स्ट्रेन कहते हैं।
अब ये विकृति कहाँ पर हुई? अब देख रहे हैं कि बॉक्स वैसे का वैसे ही है। बच्चों, आपने खुद भी महसूस किया होगा कि जब हम कोई कार्टून लाते हैं, यानी खड्डे का बना हुआ बॉक्स लाते हैं जिसमें सामान वगैरह हम पैक करते हैं, जब नया रहता है तो वो बक्सा बिल्कुल इरेक्ट रहता है, उसके अंदर हम पैकिंग करते हैं, कुछ वस्तु को भर सकते हैं। लेकिन जैसे जैसे पुराना होते जाता है, आप देखेंगे वो खड्डा बैंड होने लगता है। तो उस खड्डे की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई को यदि हम देखें तो वही रहती है, बस वो खड्डा बैंड हो जाता है और बहुत पुराना होता है तो इवन वो पूरा ज़मीन पर गिर जाता है। तो उसकी आकृति में परिवर्तन हो गया। वो इरेक्ट था, एक बॉक्स जैसे था, जब उसको हम लोग दबा दिए टेंजेंशियली उस पर बल लगाकर, तो वो चपटा हो गया, एक प्लेन जैसे हो गया। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि आयतन में परिवर्तन ना होते हुए केवल उसकी आकृति में परिवर्तन होता है यदि टेंजेंशियल फोर्स लगाया जाए। और ये परिवर्तन कहाँ हो रहा है? अब देखेंगे इस जगह पर एक कोण बन रहा है, इतना ही तो परिवर्तन हुआ। अगर ये परिवर्तन नहीं होता तो ये बॉक्स पहली अवस्था में रहता। तो ये जो कोण बन रहा है, इसी कोण को हम अपरूपण विकृति यानी कि शेयरिंग स्ट्रेन के नाम से जानते हैं। और ये कोण मान लीजिए थीटा से दर्शा रहे हैं, तो अपरूपण विकृति बराबर थीटा हो जाएगी। अब ये थीटा का मान यदि बहुत कम है तो उस कंडीशन में हम tan theta ज्ञात कर सकते हैं कि हम जानते हैं tan zero बराबर ज़ीरो होता है, तो थीटा का मान कम होगा तो हम उसके स्पर्शिका के बराबर ले सकते हैं। अब इस चित्र में देखें हम तो यहाँ से tan theta निकालेंगे तो ये विस्थापन बताएगा। ये जो समांतर सतह है वो पहले इस स्थिति पर थी और अब इसमें विस्थापन हुआ। कितना विस्थापन हुआ? डेल्टा एक्स का। और मान लीजिए इसकी ऊंचाई यदि हम एल लेते हैं तो tan theta बराबर हो जाएगा delta x upon L. Tan बराबर होता है लंब बटे आधार, तो हमने लंब लिया, थीटा के अपोजिट वाला लंब यानी डेल्टा एक्स, और आधार इसका हो जाएगा एल। तो इस प्रकार शेयरिंग स्ट्रेन अपरूपण विकृति बराबर हम लिख सकते हैं दो समांतर सतहों के बीच में विस्थापन अपॉन दो समांतर सतहों के बीच में दूरी। तो इस प्रकार बच्चों हमने देखा कि यदि विरूपक बल का मान अलग-अलग दिशा से लगे, अलग-अलग एंगल पर लगे, तो किसी भी वस्तु में अलग-अलग तरह की विकृति उत्पन्न कर सकता है। और इसीलिए बार-बार मैं आपको एक्सप्लेन करते समय ये तीन खास वर्ड्स का इस्तेमाल कर रही थी, लंबाई, आयतन और आकृति। अब आपको समझ में आ गया होगा, लंबाई शब्द हमने अनुदैर्ध्य विकृति के लिए इस्तेमाल किया था, आयतन शब्द हमने आयतन विकृति को आगे समझने के लिए यूज़ किया था, और आकृति ये शेयरिंग स्ट्रेन यानी कि अपरूपण विकृति को समझने के लिए यूज़ किया था। तो चलिए बच्चों, इस पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
किसी तार पर तीन किलोग्राम भार लटकाने पर उसकी लंबाई में एक परसेंट की वृद्धि होती है। तार में उत्पन्न अनुदैर्ध्य विकृति क्या होगी? दिया गया है इस प्रश्न में लंबाई में वृद्धि एक प्रतिशत की है, तो अनुदैर्ध्य विकृति बराबर होगी लंबाई में परिवर्तन अपॉन प्रारंभिक लंबाई। तो हम इसे लिखेंगे one upon hundred equal to zero point zero one.